आपको दिखाते हैं कि पिछले तीन दिनों में यूपी में लगातार हादसे हो रहे हैं। चौदह मई को मुजफ्फरनगर में हादसा हुआ था, तो वहीं पंद्रह मई को यूपी के कई शहरों में हादसे हुए। तो आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर तस्वीरें भी देख सकते हैं, तारीख भी देख सकते हैं कि कितनी जल्द जल्द ये जो दर्दनाक खबरें हैं वो निकलकर सामने आई। मुजफ्फरनगर, जालौन, औरैया, कानपुर और आज एक बार फिर से दर्दनाक हादसा हुआ। बहराइच में भी दर्दनाक हादसा हुआ। तो यूपी के ये एक ऐसी जगह है जहां पे जो मजदूर जो है वो अपने घर को जा रहे थे, पर सड़क हादसे में वो अपने घर नहीं पहुंच पाए और अलग-अलग जगहों में किस तरीके से हादसों की जो रफ्तार है उसमें कितनी तेजी आई है वो आप तारीखों के जरिए से समझ सकते हैं। चौदह तारीख, पंद्रह तारीख, फिर सोलह तारीख, लगातार संख्या भी बढ़ती गई मौतों की, हादसों की भी संख्या बढ़ती गई और घायल तो अस्पताल में भर्ती हैं ही, उनका इलाज भी चल रहा है। ऐसे में बड़ा सवाल यही खड़ा हो रहा है कि लगातार जो रात में मजदूरों को ट्रक या किसी और माध्यम से अपने घरों तक भेजा जा रहा है या जो खुद मजदूर अपने किसी वाहन से जा रहे हैं तो उनकी चेकिंग क्यों नहीं हो रही, ड्राइवर के साथ सख्त कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, चेक पोस्ट पर चेकिंग क्यों नहीं हो रही, क्योंकि इन बिना चेकिंग के इतना बड़ा हादसा होता हुआ नजर आ रहा है, तो इसका जिम्मेदार कौन है?